नमस्कार आप देख रहे हैं भारत रफ्तार न्यूज और मैं हूँ आपके साथ शहरीन शहीदों की शहादत को सलाम करते हुए आशोक चक्रप्राप्त शहीद नायक नीरज कीर्थी चक्रप्राप्त शहीद भ्रह्मपाल सिंग और शोली चक्रप्राप्त शहीद वीर सिंग के परिवारवालों को सम्मानित किया गया इसी बीच कारिक्रम में शहीदों पर आधारी डॉक्युमेंटरी देखकर हर शक्स की आँखे नम हो गई साथ ही सम्मान पाकर शहीद परिवारजरों की आँखे भी नम हो गई वही कार्यक्रम में मौझूद जिले के अधिकारियों ने भी शहीदों को नमन किया डीएसपी ने प्रचारिये ने भी इस कार्यक्रम का अपने स्कूल में आयोजन होने पर खुद को गौरवनवित महसूस किया और कहा कि स्कूली बच्चों ने भी देश प्रेम की भावनव प्रकट करते हुए सेना में जाकर देश की सेवा करने का प्रण लिया है इंडिपेंडेंस दे की सेलिब्रेशन के दहद पूरे देश भर में जो वीड नारीज हैं और जो शौर्य कुरिस्कार पुरिस्टित के जो नेक्स्ट अपके नहें उनको सम्हानित करने के लिए ये सेरिमनी आयोजित की गई में मक्सद यह था कि हम अपने देश वासियों को इन से इंट्रिद्यूस करा सकें इनके सैक्रिफाइस के बारे में और इनके जो पती हैं बेटे हैं पिता हैं उनके जो उनकी जो पुर्बानी है उसके बारे में हम पूरे देश को पता सकें वीरों को समानित करने का में मकसद उनकी इज़त करना है, साथ ही साथ यह जो युवा है देश के उनको प्रुथाइद करना है, जिससे कि वो भी आगे बढ़ चल के वो भी फौज में अपने देश के लिए पूरी होश और जोश के साथ लगें, देश के देश को आगे बढाने के लिए हर काम में मोटिवेटेड होके फूरी जोर से आए मेरे हस्पेन आधी में थी, उनकी पोश्ट है ना आरार में गई हो थी, और 11 अवस्त हो गई थी, 24 अगर्ष को उनने कुपवाडा में, आतेंगास के साथ मुठ्वेड में, उनकी साथ मुठ्वाड भी थी, और उन्हों अपनी घार तक पूर्ष करता, अपनी बटालियन के गरफ में बड़ी थे, पहला अपनी साथियों को बचाया हमों ने, फिर आप आतक वाजीों से मुठ्वीर हो, उनकी रिवालव लीजे को, और घातक वाजी एक आतक वाजीयों अन्दा दुन पूर्ष को नूर्ष को एक बड़ी पूरी परें और जिसमें उनने साहती गर्ब के साथ ये बात पूली हूँ, कि मैं नायक निरजकुमार असोग चक्ले, विजेता की थर्थी, पीलमार, परविशिडी देगा, बड़ा गर्ब महसेश करूँ, मुझे अपनी हस्बेंट की साहज़त पर बहुत करूँ है। क्या संदेश देना चाहेंगे। क्या संदेश, मैं तो अपने डिस्टिक बुलेंट सर की सारे पितातों को भी संदेश दोना चाहते ह। कि जितना बड़ा अवर्ड उन्होंने प्राप्त किया है, उस बंदे की नाम से कुष्टो करें। आप आने वाली पीडियों में भी पता नहीं हो गया, असो चक्रखिस को में। लाव क्या मिला उसने आप कोई गाओं में कुछ लाव नहीं मिला, नहीं सड़क बनाना, उसके नाम के रोड बनाना, कुछ नहीं बनाना। मन में दुख है। बहुत ज्यादा दुख है अपर उनकी साज़त का दुख नहीं हो जाए। उस पर तो बहुत करना है। अब मैं अपने हस्वेंट की मूर्ति की स्थापना 24 अगस्त को कर रही है। सबसे honey हैं , अगर उनके पास टााम हो , दो नट का टाइम तो फील आप कर करने ना। सारकार से क्या कहना चाहेंगे ? महना सरकार आपको दिख रहेगे। सारकार से कहना चाहते हूँ, सारकार के पास तो मिनट का भी टाम हो , किक पा मेरे हस्बेंट की साथ सहा, जब मुने मूर्ट की स्थापना करें तो by और क्या चाहनती ईस अंपरात से ? और क्यासे हैं, और कुछợ। मेरे हस्बेंट का काऊना ना हम थे इस्टिक बुलन सर मान चाहा ह। पुछ नहीं तो खुर्चा में उनके मुट की स्थापना करें, रोड के नाम लिखें, प्या कोई चोराया उनके नाम की रोना, यह चाहते हैं, क्योंकि आने वाली पीडियां उनने याद लगते हैं, मुझे तो सम्मान की जिंदगी बहुत मिल ली है, मैं अपने हस्बें का सम क्या विशे हैं, आज का बड़ा ही महत्वपूंड दिन है, NCC के 36 बटालियन ने पूरे उत्तरप्रदेश का यहां पर प्रोग्राम आयुजित किया गया, जो के मिनिस्ट्री अव डिफेंस की तरफ से था, तता यहां असोक चक्र बजेता, खीर्ती चक्र बजेता, ता सौर जो हमारे सही, जो उनके सहाधत हुई, उनके परिवार को और उनकी पत्मियों को और उनके बच्चें को बुला के यहां सम्मानित किया गया, 36 बटालियन ने दिल्ली पब्लिक स्कूल बलंशेर को यह स्थान चुना और यहां पे इन सभी को, सभी पूरे परिवतीनों के पर जाएड हैं, वो भी निलेश भनोट जी, वो भी आए तथा इसके जो डारेक्टर जनरल है, एन सी सी के, वो भी इस प्रोग्राम को डारेक्टर नोंने यहां पर आयुजद करने के लिए दारेक्टर उसको देख रहे हैं, मैं अपने स्कूल के प्रांगन में इस प्रोग्रा जाता है कि हमें बड़े होके सैनिक जो है करना है, देश की रक्षा करनी है, देश के अप्रती कुछ करना है, क्योंकि इनकी सहाधत को पूरा देश आज भी याद करता है, ये बाकि में अमर हैं, तो इस से बहुत ज्यादा बच्चों को प्रोफसान मिलता है, और कई स्पोर्स में दतानेवी में जाना चाहेंगे और देश की सिवा करना चाहेंगे, ठीक है सर्थ,